Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs of 9th of February 2022. तो गाइज आज है तारीख 9 फरवरी 2022 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी दिया गया है, वहाँ पर जाकर फॉलो कर सकते हो। अपनी जितने भी क्वेरीज है मुझसे वहाँ पर पूछ सकते हो। तो चलो शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले गाइज देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इस वीडियो में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं, साथ ही साथ वन वर्ड क्वेश्चंस को भी देखते हैं। मतलब कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनना है। लास्ट में मैं आपके साथ कुछ क्वेश्चंस शेयर करूंगा कुछ इस प्रकार से। तो इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएंगे। करना क्या है, आपको वीडियो अच्छे से सुनना है, लास्ट में इसको सॉल्व करना है, जिससे कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हाँ यार मैं इन क्वेश्चंस को काफ़ी अच्छे से सॉल्व कर पाया हूँ। इन क्वेश्चंस को लगाने का सिर्फ और सिर्फ इतना ही मेन मकसद है कि आप वीडियो को अच्छे से सुनो और यहाँ पर इनको अटेम्प्ट करो। तो आगे बढ़ते हैं। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, अपने कल वाले क्वेश्चंस की आंसर की इसको देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर डेली बेसिस पर इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस चलती है। तो कल वाले कौन-कौन से क्वेश्चन थे उनके आंसर्स क्या मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ताकि आप लोग चेक कर सको कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए थे और कितने गलत किए थे। कल आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, देखो एक बाउंड्री एग्रीमेंट है 1963 का, यहाँ पर पाकिस्तान ने शक्सगाम वैली को एक कंट्री को दे दिया था, उस कंट्री का नाम क्या है, तो उसका नाम है चाइना। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जो गोल्डन लंगूर है उनका साइंटिफिक नेम क्या है, उनका साइंटिफिक नेम है ट्राइकापाइथेकस गी। अगले क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जो वर्ल्ड वेटलैंड डे है इसको सेलिब्रेट किया जाता है कौन सी तारीख को, तो वह है सेकेंड ऑफ फरवरी। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, जो कोयला होता है उसको चार रैंक्स के अंदर डिवाइड किया गया है, वो चार रैंक्स कौन-कौन सी हैं, एक है anthracite, then bituminous, then sub bituminous, then lignite. अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि इंडिया के अंदर टोटल अभी कितने रामसर साइट्स हो चुके हैं, तो लगभग 49 रामसर साइट्स आज के टाइम पर देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया था कौन सी तारीख को, तो वो तारीख है फर्स्ट ऑफ अगस्त 1920। आई होप आप लोगों ने सभी क्वेश्चंस को बहुत ईजिली यहाँ पर सॉल्व किया होगा। अब आते हैं हम लोग आर्टिकल की तरफ। यह है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर सिंपली बात करूं तो इस आर्टिकल को आप रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशन से। अभी हम लोग बात करेंगे सी पैक के सेकंड फेज के बारे में। देखो सी पैक क्या होता है, यह है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। इसका सेकंड फेज क्या है उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। हुआ क्या है, हाल ही में पाकिस्तान ने एक नया एग्रीमेंट साइन किया है चाइना के साथ। अब वो जो अग्रीमेंट है उस अग्रीमेंट के अंदर चाइना ने काफ़ी सारा पैसा दिया है पाकिस्तान को, ताकि जो पाकिस्तान इस वाले सी पैक प्रोजेक्ट को, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को आगे अच्छे से और बढ़ा सके, इसको आगे और डेवलप कर सके। तो इसी वजह से चाइना की साइड से काफ़ी सारा पैसा जो है पाकिस्तान के पास आ चुका है। पहला क्वेश्चन तो दिमाग में यही है कि आखिरकार सी पैक कॉरिडोर है क्या। तो इस वाले मैप को देखो, इस मैप में आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि और अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पर आप लोग जब ये वाला मैप देखोगे तो ये जो पोर्शन है, इतना पोर्शन, ये आपको इंडिया का ऊपर वाला इलाका देखने को मिलेगा, जम्मू एंड कश्मीर वाला एरिया, ठीक है, ऊपर लद्दाख वाला एरिया, ठीक है, ये पूरा रीजन इंडिया का ही है। अब ये जो पीओके वाला रीजन है ना, ये बेसिकली आज के टाइम पर पाकिस्तान ने इसको कब्जा रखा है, जिसको हम लोग पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं। लेकिन ये जो टेरिटरी है ये भारत की ही टेरिटरी है। उसके बाद ये ध्यान रखना, अभी इसी टेरिटरी में से जो रेड वाली लाइन गुजर रही है, इसी को हम लोग बोलते हैं सी पैक यानी चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। अब इस पिक्चर को हम लोग थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। अब यहाँ पर आप लोग इस चीज़ को देखो, ये जो कॉरिडोर बनाया गया है ये चाइना इसको डेवलप कर रहा है। चाइना ने इस कॉरिडोर को बनाया है कहाँ से, कशगर से ग्वादर पोर्ट तक, ठीक है। यहाँ पर आपको ग्वादर पोर्ट नज़र आ रहा होगा। तो अब पहला क्वेश्चन तो यह है कि कशगर कहाँ पर है, तो ये कशगर आपको चाइना के अंदर जो जिंजियांग रीजन है ना, यहाँ पर जिंजियांग रीजन आपको देखने को मिलेगा, वहीं पर ये एरिया है, वहाँ से इस पूरे कॉरिडोर को निकाला गया। और ये जो कॉरिडोर है ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर मतलब भारत के एरिया से निकाला गया है। और फिर उसके बाद निकाल कर ये पाकिस्तान में नीचे की साइड में यहाँ पर ग्वादर पोर्ट बना रहा है चाइना, इसी ग्वादर पोर्ट से यहाँ पर कनेक्ट कर दिया गया है। तो बोला गया इसका पहला फेज़ तो पूरा हो चुका है, अभी सेकेंड फेज़ के लिए पाकिस्तान ने काफ़ी सारा पैसा लिया है किससे, चाइना से, ताकि इसको और ज़्यादा अच्छे से डेवलप किया जा सके। अब ये और ज़्यादा अच्छे से डेवलप होगा तो इससे परेशानी क्या है, बिल्कुल भारत को काफ़ी सारा कंसर्न पैदा होगा। तो वही हम डिस्कस करेंगे कि भारत को क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से। अगर ये बाहर से जाता, इधर से जाता तो हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन ये हमारी टेरिटरी से निकल रहा है तो इस वजह से हमारे लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम ये बन जाती है। देखो, इससे पहले भी यहाँ पर ना चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को बढ़ाने के बारे में फोकस किया गया था। चाइना ने फोकस हमेशा से ये भी रखा है कि इस कॉरिडोर को हम लोग इस प्रकार से आगे डेवलप करें और यहाँ से हम लोग अफगानिस्तान को भी कनेक्ट करें। तो यहाँ से ऐसे करके अफगानिस्तान में भी ले जाएंगे तो इससे अफगानिस्तान के साथ भी कनेक्टिविटी बढ़ जाएगी। लेकिन अगर ये चीज़ भी सक्सेसफुल हो जाती है तो इससे भारत का जो कंसर्न है, भारत की जो चिंता है वो दुगनी हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर अफगानिस्तान को भी काफ़ी बड़ा एक्सेस मिल जाएगा पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर तक वाले एरिया को। तो यहाँ पर जो टेररिज्म वगैरह है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आ सकता है। तो कंसर्न बहुत ज़्यादा हैं। अभी आगे मैं समझाऊंगा इसके बारे में और क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो उससे पहले हम लोगों ने अभी क्या समझा चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में, ठीक है। तो सी पैक आपने समझ लिया क्या है।
लेकिन जब आपको लिखना होगा मेंस में यहाँ पर तो कैसे लिखना है यहाँ पर उसको देखो। जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है ये बेसिकली 3000 किलोमीटर का एक लंबा सा रूट है, एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो कि चाइना का जो जिंजियांग वाला रीजन है उस जिंजियांग रीजन से कनेक्ट होता है पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट तक। आपको ध्यान रखना है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को बताया, चाइना के जिंजियांग रीजन से पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट तक ये यहाँ पर पूरी तरह से एक कनेक्टिविटी दिखाई जाती है, जिसको हम लोग सी पैक के नाम से जानते हैं। ये बेसिकली एक बायलेटरल प्रोजेक्ट है पाकिस्तान और चाइना के बीच में, जिनका मेन मकसद है कि हम लोग कनेक्टिविटी को बढ़ाएं, पाकिस्तान और चाइना को हाईवे, रेलवे और भी एरिया, पाइपलाइन हो गया और भी बहुत सारी चीज़ें हो गई, तो उस चीज़ों के माध्यम से हम लोग कनेक्टिविटी को बढ़ाएं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लगाएं, तो ये सारे काम यहाँ पर किए जा रहे हैं इस प्रोजेक्ट के माध्यम से। उसके बाद बताया गया इससे होगा क्या, इससे चाइना को बहुत फ़ायदा मिलेगा, पाकिस्तान को तो फ़ायदा मिल ही रहा है, पाकिस्तान के पास पैसा आ रहा है, चाइना यहाँ पर पैसा प्रोवाइड करवा रहा है और भी बहुत सारा लोन ले रखा है पाकिस्तान ने, तो यहाँ पर जो जो चाइना बोला है पाकिस्तान तो कर ही रहा है। चाइना को क्या फ़ायदा है? देखो चाइना को तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा है। अगर हम बात करें तो अगर ये कॉरिडोर पूरी तरह से इम्प्लीमेंट हो जाता है तो चाइना मिडिल ईस्ट तक अपना पूरा एक्सेस ले पाएगा, साथ ही साथ अफ्रीका तक चाइना बहुत आराम से पहुंच पाएगा। ग्वादर पोर्ट की वजह से चाइना इंडियन ओशन, खासकर अरेबियन सी, फिर इंडियन ओशन तक बहुत आराम से आ जाएगा। चलो मैं आप लोगों को इसको थोड़ा सा एक मैप के माध्यम से दिखाता हूँ। यहाँ पर वाला मैप देखो, देखो अभी हम लोगों ने बात की है सी पैक के बारे में। सी पैक यहाँ से ये ग्वादर पोर्ट है, यहाँ से ऐसे निकालोगे तो इधर यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, ये है सी पैक, है ना। लेकिन ये जो आपको ऊपर रेड लाइन दिख रही है, नीचे ब्लू लाइन दिख रही है, ये सारी लाइन कौन सी है? इस पूरे प्रोजेक्ट को हम लोग जानते हैं बी आर आई ना के नाम से, मतलब कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। ये भी चाइना का ही एक इनिशिएटिव है जहां पर चाइना ने फोकस किया है कि हम लोग दुनिया भर की कंट्रीज़ को कनेक्ट करेंगे लैंड के माध्यम से, सी के माध्यम से। जो लैंड रूट है इसको सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट बोला गया है और जो यहाँ पर सी रूट है इसको मैरीटाइम सिल्क रोड बोला गया है। ये यहाँ पर चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है। और जहाँ पर मैंने अभी सी पैक बनाया ये वाला कॉरिडोर, ये भी चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का ही पार्ट है, ये आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब जैसे ही यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों ने ये देखी होगी, एक सेकंड में यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ों को बदल लेता हूँ। हाँ, अब आप लोगों ने यहाँ पर ये देखा कि जो चाइना है उसने यहाँ से कनेक्टिविटी बनाई यहाँ तक। इससे क्या होगा, इससे जो ये मिडिल ईस्ट वाला एरिया है चाइना यहाँ तक पहुँच गया, क्योंकि देखो अभी तक तो कनेक्टिविटी प्रॉपर हो नहीं पा रही थी, यहाँ पे सारी कंट्रीज़ पड़ी हुई हैं, यहाँ पर सारी कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो चाइना यहाँ तक आराम से एक्सेस नहीं ले पा रहा था, चाइना यहाँ तक आराम से पहुँच नहीं पा रहा था। अगर पहुँचना है तो यहाँ से निकलेगा पहले, इस प्रकार से निकल के जाना पड़ेगा, बहुत लंबा रास्ता है। लेकिन अब क्या है, ये कॉरिडोर बनेगा, यहाँ पर चाइना अपना ग्वादर पोर्ट बना ही रहा है, तो इससे यहाँ पर अरेबियन सी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अरेबियन सी के अंदर पूरा एक्सेस मिल जाएगा चाइना को, ऊपर चाइना ही है, ठीक है। तो यहाँ से ही अरेबियन सी में आ जाएगा, अरेबियन सी से पूरे इंडियन ओशन के अंदर एक, एक एक्सेस मिल जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर जो ये पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, इन अफ्रीकन नेशंस में एक एक्सेस मिल जाएगा। देन उसके बाद ऊपर मिडिल ईस्ट है, यहाँ पर बहुत आराम से एक्सेस मिल जाएगा। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तो अभी तक तो यहाँ पर प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा नहीं थी क्योंकि इसको बहुत लंबा घूम के जाना पड़ता था, बट ये जो यहाँ पर सी पैक है इससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं और वो एक्सेस कौन-कौन सा मिलेगा मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर ये भी सिंपल शब्दों में बता दिया है। क्लियर हुआ? तो आपने ये समझा। अब साथ ही साथ इसको भी समझो कि जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट है, मैंने अभी आपको बी आर आई और सी पैक दोनों बता दिया है। अब ये जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसको लॉन्च किया गया था 2013 के अंदर, एसएससी के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था, मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। बहुत सारे एग्जामिनेशन में एक डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं। तो बी आर आई को 2013 के अंदर लॉन्च किया गया था और बी आर आई का मेन मकसद ही यह है कि साउथ ईस्ट एशिया को, सेंट्रल एशिया को, गल्फ रीजन को, अफ्रीका को, यूरोप को, मिडिल ईस्ट को, सबको हम लोग कनेक्ट कर दें। तो यहाँ पर इसका मेन मकसद है। जैसे मैंने अभी आप लोगों को ये पिक्चर दिखाया, दुनिया भर को कनेक्ट करने के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो आप लोगों को आई होप ये भी क्लियर हो चुका है। लेकिन अब बात करते हैं कुछ प्रॉब्लम्स की। प्रॉब्लम्स ये हैं कि ये जो सी पैक कॉरिडोर है इसका आ, इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, और उससे पहले हम लोग समझेंगे कि भारत का इसके ऊपर क्या स्टैंड है। ठीक है, तो पहला पॉइंट देखो, यहाँ पर बोला यह गया कि देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया जो है यहाँ पर एक तरीके से जो पीओके वाला रीजन है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला, वो भारत का ही पार्ट है और आपने उसी वाले रीजन से इस सी पैक कॉरिडोर को निकाला है, तो अगेन भारत के लिए एक सबसे बड़ा कंसर्न है। और ये एक बेसिकली जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला एरिया है ना, ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। यहाँ पे पाकिस्तान इंडिया का हमेशा से विवाद रहा है, पाकिस्तान क्योंकि यहाँ पर कब्जा करके बैठा पड़ा है, तो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, तो अगेन यहाँ पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया कि इसको काउंटर करने के लिए भारत के पास भी एक ग्रुप है जिसको हम लोग बोलते हैं क्वाड ग्रुप। क्वाड के बारे में आपको पता होगा, क्वाड के अंदर चार देश हैं। क्वाड का मतलब होता है यहाँ पर चार, मतलब चार कोनों वाला यहाँ पर आप कह सकते हो एक शेप हो गया जिसको हम लोग क्वाड बोलते हैं। तो क्वाड के अंदर चार ग्रुप्स देखने को मिलेंगे, चार कंट्रीज देखने को मिलेंगी। ये है इंडिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया और जापान। ये आप लोग को रटा हुआ होगा। अब ये जो क्वाड ग्रुप है बेसिकली यहाँ पर ये चाइना के बीआरआई प्रोजेक्ट को आराम से टैकल कर रहा है। एक तरीके से चाइना को टैकल करने के लिए क्वाड बनाया गया। ठीक है, तो इंडिया आज के टाइम पर क्या कर रहा है, इंडिया यहाँ पर क्वाड के साथ काफ़ी अच्छी तरीके से घुल मिल गया है। और यहाँ पे क्वाड ग्रुप ने एक बहुत बढ़िया काम किया। क्वाड ग्रुप ने ब्लू डॉट नेटवर्क लेकर आ गया और build back better in world, better world. ठीक है, तो ये जो ब्लू डॉट नेटवर्क है और बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड है, ये दोनों यहाँ पर ऐसे इनिशिएटिव हैं जो कि चाइना को टैकल कर रहे हैं और इंडिया यहाँ पर इनका समर्थन करता है, इंडिया यहाँ पर इनके सपोर्ट में रहता है, जो कि रहना भी चाहिए। ठीक है, क्योंकि चाइना का इस प्रकार से यहाँ पे रूल ही देखने को मिलेगा। क्वेश्चन ये है, ये ब्लू डॉट नेटवर्क है क्या? देखो, जब हम लोग ब्लू डॉट नेटवर्क के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली यहाँ पर ये बोला गया चाइना कर क्या रहा है आज के टाइम पर। चाइना ये काम कर रहा है कि दुनिया भर में बहुत सारे देशों को लोन प्रोवाइड करवा रहा है, उनको पैसा दे रहा है। उन कंट्रीज से बोलता है जो भी छोटी मोटी कंट्रीज़ हो गई, ठीक है, मिडिल इनकम कंट्रीज़ हो गई, उससे भी थोड़ा सा डाउन कंट्रीज़ देखने को मिलेंगी, उनसे बोलता है कि हम आपके यहाँ पोर्ट बना देंगे, ये बना देंगे, डेवलपमेंट कर देंगे, इससे आपको पैसा जनरेट होगा, ठीक है, थोड़ा बहुत पैसा हम लेंगे।
तो ऐसा यहाँ पर चाइना ने लालच दिया, कंट्रीज़ मान गई, कंट्री ने सोचा कि बिल्कुल इनकम जनरेट होगा, कंट्री ने लोन ले लिया, डेवलपमेंट करवा लिया, सब कुछ हो गया, लेकिन वो प्रोजेक्ट मार जाता है फेल। सबसे बड़ा एग्जाम्पल श्रीलंका का हम्बनतोता पोर्ट, बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर हुआ है कि चाइना ने पहले तो बोल दिया था एक पोर्ट डेवलप करेंगे, फिर उसके बाद उसी पोर्ट से बहुत सारा पैसा श्रीलंका जनरेट करेगा और हम लोगों को भी फ़ायदा होगा। तो ये सब कुछ यहाँ पर बताया तो, लेकिन हम्बनतोता पोर्ट डेवलप भी हुआ, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, वो फेल मार गया, प्रोजेक्ट ज़्यादा कुछ रहा नहीं, कोई जहाज़ वहाँ पर रुकता है नहीं, इसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई। देन उसके बाद श्रीलंका को करना क्या पड़ा, ये हम्बनतोता पोर्ट उठाकर चाइना को सौंप देना पड़ा। तो श्रीलंका ने यहाँ पर अभी जो ये पोर्ट है बेसिकली वो चाइना को दे दिया है, जो अपने आप में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे लिए भी बन चुका है। तो अब क्या होगा, जो ब्लू डॉट नेटवर्क है इसके अंदर जो कंट्रीज़ है जैसे कि जापान हो गया, यूएस हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, तो ये कंट्रीज़ मिलकर क्या करेंगी, यहाँ पर किसी भी कंट्री को पहले बताएंगी कि भाई वहाँ पर एनालिसिस करेंगी ये जो प्रोजेक्ट है लगाने का फ़ायदा होगा या नहीं होगा, ठीक है। और फिर अगर कोई चाइना लोन देता है तो उसके बदले में हम थोड़ा सा ये जो ब्लू डॉट नेटवर्क के अंदर कंट्रीज़ हैं ये थोड़ा सा और कम दाम में लोन प्रोवाइड करवाएंगी और यहाँ पर कोई भी डेट ट्रैप वाला सिचुएशन देखने को मिलेगा नहीं। डेट ट्रैप का मतलब है कोई भी बेसिकली यहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी जो कि चाइना के साथ देखने को मिलती है। चाइना यहाँ पर डेट ट्रैप का मतलब है कि पैसा देकर फंसा देता है लोन की कंडीशन में, वैसा हम लोग नहीं करेंगे। तो आप कह सकते हो चाइना को टैकल करने के लिए ब्लू डॉट नेटवर्क को लाया गया। उसके बाद चाइना को ही टैकल करने के लिए यहाँ पर एक और नेटवर्क है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, वो है belt, sorry build back better world, ठीक है। बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड जो इनिशिएटिव है ये जी सेवन कंट्रीज़ का इनिशिएटिव है। यहाँ पर जो सातों देश हैं उन्होंने मिलकर काफ़ी सारा पैसा अनाउंस कर रखा है कि भाई यहाँ पर जो चाइना है, बहुत सारी कंट्रीज़ चाइना के पास जा रही हैं फटाफट लोन लेने के लिए, तो अब यहाँ पर उन कंट्रीज़ को चाइना के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, वो जी सेवन कंट्रीज़ से यहाँ पर ये पैसा उठा सकती हैं और जी सेवन कंट्रीज़ उनके साथ वो व्यवहार नहीं करेगा जो कि आज के टाइम पर चाइना कर रहा है, चाइना एरिया को कब्जा रहा है या फिर डेट ट्रैप के अंदर फंसा रहा है। तो ऐसी चीज़ें कहीं भी नहीं की जाएंगी जी सेवन कंट्रीज़ के थ्रू। तो बेसिकली आज के टाइम पर चाइना को काउंटर करने के लिए दो प्रोजेक्ट हैं, आई होप आप लोगों को पता चल चुका है ब्लू डॉट नेटवर्क क्या है और बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड क्या है। तो यहाँ पर इंडिया बिल्कुल इनको सपोर्ट करता है, इंडिया का यहाँ पर स्टैंड देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि हम लोगों के पास एक सबसे बड़ा कंसर्न क्रिएट हो रहा है, वो यह है कि पीओके के रीजन के अंदर China Pakistan economic corridor regularly develop हो रहा है, तो हम लोग को भी करना पड़ेगा। अब क्वेश्चन यह है कि आखिरकार जो ये सी पैक है इसका भारत के ऊपर क्या इंप्लीकेशन होगा, भारत के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। देखो इंडिया की सोवरेनिटी को सबसे बड़ी बात, पहली बात यहाँ पर काफ़ी बड़ा कंसर्न पहुंचेगा, क्योंकि अगेन वही वाली बात है, पीओके वाले रीजन से निकलता है और पीओके रीजन भारत का पार्ट है, भारत का हिस्सा है। जब यहाँ से आप लोग एक प्रोजेक्ट निकाल रहे हो, एक कॉरिडोर निकाल रहे हो और ऐसी कंट्री कॉरिडोर निकाली जिससे हमारी जो दुश्मनी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी चुकी है आज के टाइम पर, तो बेसिकली यहाँ पर अगेन एक सबसे बड़ा कंसर्न यहाँ पर रहने वाला है। और ये जो कॉरिडोर है, फिर यहाँ पर इस कॉरिडोर के माध्यम से जो चाइना है वो पाकिस्तान को बहुत सारा सामान वगैरह भी प्रोवाइड करवाएगा, तो इससे ये सारे कंसर्न भी हम लोग को देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद दूसरा बहुत बड़ा कंसर्न क्या है कि ये जो यहाँ पर ये सब कुछ करा जा रहा है, इंडिया की टेरिटरी में एक कॉरिडोर बनाया जा रहा है, ये बेसिकली कहीं ना कहीं चाइना की एक स्ट्रैटेजी है जिसको हम लोग बोलते हैं string of pearl strategy. String of pearl strategy का मतलब क्या है मैं आपको काफ़ी बार बता चुका हूँ। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रैटेजी का मतलब है ये, मतलब नीचे वाला पिक्चर। इसमें क्या है ना, चाइना ने जो है पूरी तरह से हमारे इर्द गिर्द एक तरीके से मोतियों की माला बुन रखी है जिसको हम लोग स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रैटेजी बोलते हैं। मतलब कि एक तो कॉरिडोर ये हो गया जिसके बारे में अभी आप लोगों ने पढ़ा, ये सी पैक वाला कॉरिडोर हो गया, ठीक है, यहाँ पर ये सी पैक हुआ ग्वादर पोर्ट तक। फिर उसके बाद यहाँ पे मालदीव्स के अंदर यहाँ पर एक तरीके से इन्वेस्टमेंट कर रखा है चाइना ने। देन उसके बाद श्रीलंका का हम्बनतोता पोर्ट खरीद लिया, मैंने आप लोगों को बताया लीज पर ले रखा है निन्यानवे साल के लिए। उसके बाद इधर बांग्लादेश के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, देन उसके बाद म्यांमार के अंदर एक पोर्ट बना रखा है। तो इससे क्या हुआ, इंडिया को इधर उधर से यहाँ पर घेर लिया है, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रैटेजी। तो कहीं ना कहीं चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है इस स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रैटेजी के अंदर। क्लियर हुआ। अब देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन है आप लोगों से, मैंने आप लोगों को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के बारे में काफ़ी बताया है और रिसेंटली मैंने आप लोगों को नेकलेस ऑफ डायमंड के बारे में बताया था। तो आप लोग मुझे नीचे comment सेक्शन में बताओगे नेकलेस ऑफ डायमंड क्या है, क्योंकि इंडिया की एक रिटेलिएशन के तौर पर अगर चाइना सोचता है कि हाँ चाइना ने भारत को घेर लिया है, तो यहाँ पर भारत उससे भी दो कदम आगे है। भारत ने नेकलेस ऑफ डायमंड की मदद से चाइना को घेर लिया है, पूरे चाइना को घेर लिया है इस प्रकार से। तो आप लोगों को बताना है कि वो नेकलेस ऑफ डायमंड है क्या। क्लियर हुआ। तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के बारे में हमने डिस्कशन किया। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल क्या है वो आप लोगों को पता चल चुका है कि हम्बनतोता पोर्ट यहाँ पर आज के टाइम पर चाइना के कब्जे में है। उसके बाद मालदीव्स के अंदर बहुत सारा इन्वेस्टमेंट है, सोमालिया, सीचेल्स, इन सभी कंट्रीज़ के अंदर इन्वेस्टमेंट काफ़ी सारा देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ। बाकी क्या है, एक प्रॉब्लम ये भी है कि जो चाइना है इनका डोमिनेंस लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, बी आर आई के ऊपर काम कर रहे हैं, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के ऊपर, तो ये भी अपना आप में एक बहुत बड़ा कंसर्न हम लोग के लिए देखने को मिलेगा। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर ये पर्टिकुलर आर्टिकल काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है। सारी इंपॉर्टेंट बातें मैंने आप लोगों को बता दी हैं। ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, इसको डेवलपमेंट के ऊपर यहाँ पर जो भी काम किया जा रहा है, इससे भारत को क्या-क्या कंसर्न हो सकते हैं, सारी बातें हम लोगों ने कवर कर ली हैं। कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग उसको आराम से सॉल्व कर पाओगे। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक करो और 2000 से ज़्यादा लाइक्स का टारगेट रखा है, फटाफट उस लाइक के टारगेट को पहुंचा दो, ठीक है। आप लोग को याद दिलाना पड़ता है यार, इतना कर सकते हो, है ना। आगे बढ़ते हैं और ध्यान से सुनते हुए चलना, लास्ट में आपको एक सारे क्वेश्चन सॉल्व करने भी हैं, इनमें से क्वेश्चन बनाए गए हैं। नाउ अगला आर्टिकल, अगला आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। इस आर्टिकल को आप लोग डायरेक्टली रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे चर्चा की गई है एनीमिया मुक्त भारत को लेकर। एनीमिया बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है और पॉसिबिलिटी है इसके ऊपर क्वेश्चन बने। इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, चर्चा में क्यों है? यहाँ पर क्या हुआ है, हाल ही में जो union minister of state health and family welfare हैं इन्होंने यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन दी है एनीमिया मुक्त भारत स्ट्रेटजी को लेकर। देखो 2018 के अंदर जो हमारी सरकार है उन्होंने यहाँ पर एनीमिया मुक्त भारत स्ट्रेटजी को लॉन्च किया था, जहाँ पे हमारा टारगेट ये था कि जो ये एनीमिया बीमारी है इसको हम लोग ख़त्म कर दें। एनीमिया में होता क्या है मैं अभी आप लोग को थोड़ी देर बाद बताऊंगा। इसमें खून की कमी हो जाती है, तो ये एनीमिया आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा भारत की वेमेंस के अंदर, बच्चों के अंदर और बहुत सारे एडोलेसेंट्स के अंदर बहुत ज़्यादा ये एनीमिया की कंडीशन देखने को मिलती है। तो उसको सही करने के लिए एनीमिया मुक्त भारत स्ट्रेटजी को लाया गया था, 2018 के अंदर इसको लॉन्च किया। और एनीमिया भारत स्ट्रेटजी के अंदर, एनीमिया मुक्त भारत स्ट्रेटजी के अंदर बेसिकली हमारा फोकस ये था, हम लोग ऐसे कुछ तरीके लेकर आए, six into six into six strategy को हम लोग अपनाएंगे। यहाँ पर छः टारगेट बेनिफिशरीज होंगे, छः इंटरवेंशंस होंगे और छः इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होंगे। अभी ये सब क्या है आगे आपको पता चलेगा। तो इन सब की मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, भारत को एनीमिया मुक्त कर सकते हैं, क्योंकि एनीमिया अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, जैसा मैंने अभी आप लोग को थोड़ी देर पहले ही बताया है ना। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे देखते हैं एनीमिया एग्जैक्टली होता क्या है। देखो एनीमिया बेसिकली एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पर जो हमारे बॉडी के अंदर आपको आर बी सीज, डब्ल्यू बी सीज देखने को मिलते हैं ना, तो नंबर ऑफ जो रेड ब्लड सेल्स हैं और जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी है वो इनसफिशिएंट हो जाती है। अब देखो मतलब आपके बॉडी के अंदर ब्लड काफ़ी कम है और ब्लड का काम क्या है, ब्लड यहाँ पर आपके जो ऑक्सीजन है उसको कैरी कर रहा है और आपके बॉडी के हर एक पार्ट्स तक उस ऑक्सीजन को आराम से पहुँचा रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, जब number of red blood cells कम हो जाएंगे, ब्लड आपके बॉडी के अंदर कम हो जाएगा, तो ब्लड कम हो जाएगा तो ऑक्सीजन सही से कैरी नहीं हो पाएगा, तो इससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। इसी कंडीशन को हम लोग बोलते हैं एनीमिया, ठीक है। ये कंडीशन वैरी करती रहती है एज के हिसाब से, sex, altitude, smoking, pregnancy status क्या है, तो ये यहाँ पर हर एक कंडीशन के अंदर ही सिचुएशन बदल जाती है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें एनीमिया में, चलो हमें समझ में आ गया खून की कमी है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर आयरन डेफिशिएंसी भी देखने को मिलती है। बॉडी के अंदर जब आयरन पूरी तरह से कम हो जाता है तो ये सबसे बड़ा कारण बनता है एनीमिया का। तो एनीमिया की कंडीशन में आयरन कम हो जाता है, साथ ही साथ फोलेट, विटामिन बी ट्वेल्व हो गया, विटामिन ए डेफिशिएंसीज भी देखने को मिलती हैं, ये सारे विटामिन की कमी हो जाती है, ठीक है। उसका बाद पैरासिटिक इन्फ्लेशन वगैरह की वजह से भी एनीमिया हो जाता है, ठीक है। तो काफ़ी सारे विटामिन्स प्लस आयरन डेफिशिएंसी की वजह से एनीमिया होता है। आपसे क्वेश्चन बन जाए आयरन डेफिशिएंसी की वजह से एक मोस्ट कॉमन क्या है, तो वो है एनीमिया, ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में। साथ ही साथ बताया गया फिर जो भी व्यक्ति एनीमिया से सफ़र कर रहा होगा, फिर उसके अंदर फटीगनेस यानी कि थकान हो गई, कमज़ोरी हो गई, आ, मतलब आलस आ रहा है, नींद सी आ रही है, इस प्रकार की चीज़ें नज़र आती हैं। और जो ये एनीमिया है ना, इसने सबसे बड़ा अपने आप, आ, मतलब जो वीमेंस हैं, प्रेग्नेंट वीमेन हो गई, चिल्ड्रंस हो गए, इनको सबसे बड़ा शिकार बना रखा है। ये वीमेन और बच्चे सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं एनीमिया से। उसके बाद जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है 2019-20 का, इसके अकॉर्डिंग बात करें जो इंडियन वीमेंस हैं और जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं एनीमिया कंडीशन से। मतलब ये ऑलरेडी बहुत सारी रिपोर्ट्स बता चुके हैं कि एनीमिया की वजह से हालत काफ़ी ख़राब है, ठीक है। तो एनीमिया में क्या होता है मैंने आप लोगों को बताया। ये देखो, ये नॉर्मल कंडीशन है जहाँ पे आपकी बॉडी के अंदर रेड ब्लड सेल्स सही मात्रा में है, पूरी मात्रा में है। लेकिन ये एनीमिया कंडीशन है जहाँ पर हाथ बिल्कुल एक तरीके से पीला सा पड़ चुका है, यहाँ पर रेड ब्लड सेल्स बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये एनीमिया की कंडीशन है बेसिकली, यहाँ पर यह बताया गया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हमेशा ऐसा ही होना चाहिए, आपके बॉडी के अंदर आरबीसीज की मात्रा अच्छी खासी रहनी चाहिए। क्लियर हुआ। उसके बाद देखो एक सर्वे हुआ था, वही नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुआ था। इसके फेज़ वन के बारे में अगर हम लोग बात करें, इसके फेज़ वन में लगभग 22 राज्य और यूनियन टेरिटरीज़ के अंदर सर्वे किया गया और बताया भाई ज़्यादातर जो बच्चे हैं, जो विमेन हैं, वो यहाँ पर सफ़र कर रहे हैं एनीमिया से। वही वाली बात है जो कि अभी हम थोड़ी देर पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। देन अब आते हैं हम लोग कि सरकार क्या कर रही है अब। तो सरकार ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स उठाए हैं एनीमिया को कंट्रोल करने के लिए। इसके बारे में डेफिनेटली आप लोग अपने एग्जामिनेशन में मेंस में लिख सकते हो, कोई क्वेश्चन आता है तो। पहला इनिशिएटिव क्या है, देखो पहले तो अगर हम बात करें हेल्थ की, तो हेल्थ अपने आप में एक स्टेट सब्जेक्ट है, क्योंकि आपको पता होगा संविधान के अंदर अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। सेंटर स्टेट यूनियन आपको ये देखने को मिलेगा, जहाँ पर जो भी सब्जेक्ट आते हैं सेंटर के अंदर वहाँ पे केंद्र सरकार लॉ बनाती है, स्टेट के अंदर जो भी सब्जेक्ट आते हैं वहाँ पे राज्य सरकार लॉ बनाती है, यूनियन के अंदर जो भी सब्जेक्ट्स आते हैं वहाँ पर दोनों सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर लॉ बनाते हैं। लेकिन जो हेल्थ आता है, हेल्थ टॉपिक यहाँ पर स्टेट के अंदर में आता है, मतलब जो हेल्थ है बेसिकली वो एक स्टेट सब्जेक्ट है। तो ये यहाँ पर स्टेट्स की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो हेल्थ केयर सर्विसेज है उसको बहुत ज़्यादा मजबूत किया जाए, उसको और ज़्यादा इंप्रूव किया जाए स्टेट्स के अंदर, यूनियन टेरिटरीज़ के अंदर। ये यहाँ पर इनकी सरकार की जिम्मेदारी है ताकि हम लोग खासकर इस एनीमिया की कंडीशन को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकें। और इसी के लिए यहाँ पर एक प्रोग्राम चलाया जाता है weekly iron and folic acid supplementation, क्योंकि अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि डेफिशिएंसी की वजह से जहाँ पर बॉडी के अंदर आयरन की कमी है, फॉलिक एसिड की कमी होने की वजह से एनीमिया काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर एक प्रोग्राम चलाया गया है। इस प्रोग्राम में हम लोग क्या करते हैं, लोगों को वीकली बेसिस पर, सप्ताह के बेसिस पर उनके आयरन और फॉलिक एसिड का सप्लीमेंटेशन दिया जाता है। उनको ये चीज़ें दी जाती हैं, उनके बॉडी के अंदर डाला जाता है ताकि क्या कर सकें, उनके बॉडी के अंदर इसकी मात्रा सही हो सके, बढ़ सके, जो कमी है वो पूर्ति हो सके और यहाँ पर एनीमिया से वो लोग निकल सकें बाहर। उसके बाद एक और इनिशिएटिव है जिसको हम लोग बोलते हैं health management information system and mother child trafficking system. तो ध्यान रख सकते हो, इसको भी इंप्लीमेंट किया गया था ताकि क्या कर सके हम लोग देख सकें, रिपोर्ट कर सकें और जो भी केसेस निकल कर आ रहे हैं एनीमिया के उसको ट्रैक कर सकें, ट्रैक करने के बाद उन केसेस को हम लोग सॉल्व कर सकें। आई होप आप लोग को यहाँ पर ये आर्टिकल भी काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है। एनीमिया के बारे में मैंने आप लोग को सारी बातें बता दी हैं। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। आज का थर्ड आर्टिकल अगेन बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको आप लोग स्पेसिफिकली रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर टू पॉलिटी से, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। बात की गई है, अ, जम्मू कश्मीर डीलिमिटेशन कमीशन को लेकर। तो अभी एक इंटरिम रिपोर्ट आई है Jammu and Kashmir delimitation commission को लेकर। तो डीलिमिटेशन कमीशन क्या होता है, सारी बातें मैं आप लोग को इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर बताने वाला हूँ। तो हुआ क्या है, अभी हाल ही में एक रिपोर्ट है Jammu and Kashmir delimitation commission की, इन्होंने बताया और इन्होंने काफ़ी सारे चेंजेस करने को बताए हैं कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर काफ़ी सारे बदलाव होने चाहिए। और ये जो डिलिमिटेशन एक्सरसाइज है ये स्टार्ट हो चुकी थी जून 2021 के अंदर, ये आप लोग को ध्यान रखना है। देखो यहाँ पर क्या क्या हुआ है, अभी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो सीट्स हैं, ठीक है, जो सीट होती है ना, विधानसभा के अंदर वो सीट्स यहाँ पर इंक्रीज़ कर दी गई हैं। यहाँ पे अगर आप लोग बात करोगे तो पहले, अ, टोटल 87 सीट हुआ करती थी, तो अभी यहाँ पर 90 कर दी गई हैं, 7 सीट बढ़ा दी गई हैं। तो आप कहोगे ये 90 कर दी गई हैं, 87 से 90, तो, तो तीन ही सीट बढ़ी हैं, 7 कैसे बढ़ी? तो भैया आप लोग को मैं बताऊंगा कि 7 सीट ही कैसे बढ़ाई गई हैं। तो 7 सीट यहाँ पर इंक्रीज हो चुकी हैं। ये सब कैसे हुआ है? डीलिमिटेशन के माध्यम से। पहले मैं आप लोग को डीलिमिटेशन बताता हूँ, डीलिमिटेशन एग्जैक्टली क्या होता है, ठीक है, जिसको हम लोग परिसीमन बोलते हैं हिंदी में। तो डीलिमिटेशन यहाँ पर इसकी डेफिनेशन है, It is the act of fixing or redrawing the limits or boundaries of the territorial constituency, या फिर असेंबली हो सकता है या लोकसभा सीट, स्टेट असेंबली हो गई या लोकसभा सीट हो गई। अब होता क्या है, यहाँ पर आप देख पाओगे, मान लो एमपीज हो गए, आपका एक पर्टिकुलर एरिया था ये, इस एरिया के अंदर इतने लोग थे। अब क्या हुआ, 10 साल बाद ये पॉपुलेशन बदल चुकी है, तो अब पॉपुलेशन ज़्यादा हो चुकी है, तो ज़्यादा पॉपुलेशन हो चुकी है, तो यहाँ पर एक एमपी उनको सही से रिप्रेजेंट नहीं कर पाएगा। तो क्या होता है, इसी की वजह से डिलिमिटेशन होता है। डिलिमिटेशन मतलब इन बाउंड्रीज को वापस से फिक्स किया जाता है और जो हर एक व्यक्ति है, अच्छी खासी पॉपुलेशन एक एमपी के अंडर में दी जाएगी, ताकि हर एक व्यक्ति को एक व्यक्ति रिप्रेजेंट कर सके ऊपर हमारे पार्लियामेंट के अंदर। क्लियर हुआ? तो इसी वजह से हम लोग डिलिमिटेशन, अ, लेकर आते हैं ताकि हम लोग चीज़ों को बदल सकें, ठीक है, जो भी यहाँ पर पॉपुलेशन बदली है उसके हिसाब से चीज़ों को बदला जा सके। तो डीलिमिटेशन का मतलब यही होता है बेसिकली, इसका मकसद ये होता है कि भाई लोगों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, क्योंकि एक समय पर जब पहले 10 साल पहले इतनी जनसंख्या नहीं थी, तो 10 साल पहले यहाँ पर थोड़ी पॉपुलेशन के ऊपर एक एमपी चल जाता था, बट अभी 10 साल बाद चीज़ें बदल चुकी हैं, तो अभी डिलिमिटेशन की काफ़ी हद तक आवश्यकता है। और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर क्या हुआ है, तो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आपको पता होगा आर्टिकल 370 को हटाया गया, इसको एब्रोगेट कर दिया, ये बेसिकली इनऑपरेट हो चुका है। अब आर्टिकल 370 इनऑपरेट हुआ तो उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर जो है दो यूनियन टेरिटरी बन गया, एक जम्मू एंड कश्मीर अलग हो गया, लद्दाख अलग हो गया, तो यहाँ पर दोनों अलग हो चुके हैं। तो इसकी वजह से हम लोग को वापस से डिलिमिटेशन की ज़रूरत पड़ी। हम लोग यहाँ पर वापस से हम लोगों को ज़रूरत पड़ गई थी कि जो कि इनकी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ हैं, इनकी बाउंड्रीज़ को वापस से फिक्स किया जाए। इसकी वजह से यहाँ पर डिलिमिटेशन किया गया और इसी के अंदर यहाँ पर 7 सीट बढ़ा दी गई हैं। टोटल आज के टाइम पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आपको 90 सीट्स देखने को मिलेंगी। वो 90 सीट्स कैसे हुई हैं मैं भी आप लोग को आगे बताऊँगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर ये सारी बातें समझ में आ चुकी हैं, डिलिमिटेशन क्या होता है, क्यों हम लोग करते हैं। लेकिन अभी यहाँ पर एक, एक आध चीज़ें और समझनी है। जो डिलिमिटेशन होता है इसके बारे में संविधान में कहाँ पर मेंशन्ड है, तो आर्टिकल 82 के अंदर, आर्टिकल 82 के अंदर बताया गया जो पार्लियामेंट है वो यहाँ पर डिलिमिटेशन एक्ट को लेकर आता है हर 10 साल बाद, क्योंकि हर एक जो सेंसस होती है, जो जनगणना होती है, वो हर 10 साल बाद होती है। तो हर 10 साल बाद यहाँ पर एक डिलिमिटेशन, अ, एक कमीशन बैठता है और बेसिकली वो कमीशन फिर डिलिमिटेशन करता है, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हो गई उनको वहाँ पर वापस से, अ, सही से यहाँ पर बांटा जाता है एरिया को, ताकि जो लोग हैं वहाँ पर उनको एक इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिल सके। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें पार्लियामेंट लेवल पर तो ये आर्टिकल 82 के अंदर मेंशन्ड है और स्टेट लेवल पर जो डिलिमिटेशन होता है वो आर्टिकल 170 के अंदर आपको ये मेंशन्ड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो प्रकार से आपको डिलिमिटेशन देखने को मिल जाता है, दोनों यहाँ पर सेंसस के तौर पर होते हैं, मतलब 10 साल बाद ये कंडक्ट करवाए जाते हैं। क्लियर हुआ? तो मैंने अभी आपको बता दिया। Now question ये है, जो डिलिमिटेशन कमीशन बैठता है वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी होती है जिसको आर्टिकल 82, आर्टिकल 82 के माध्यम से हम लोग बनाते हैं, और ये जो कमीशन होता है ये कमीशन फिर आगे चीज़ों को सेट करता है। अब क्वेश्चन ये है क्या अभी तक डिलिमिटेशन हुआ है? बिल्कुल हुआ है। पहला डिलिमिटेशन हुआ था लगभग आप कह सकते हो 1952 के अंदर, ठीक है। तो अभी तक सिर्फ और सिर्फ चार बार डिलिमिटेशन हुआ है, परिसीमन हुआ है, वो है 1952, 1963, 1973 और 2002 के अंदर। इन सारे एक्ट के अंदर यहाँ पर ये डिलिमिटेशन हुआ है। तो इन, आप कह सकते हो इन चारों सालों को यहाँ पर ध्यान रखना, ये जो चार ईयर्स हैं ना, इनके बारे में आप लोग ज़रूर ध्यान रखना, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को बता दिया। नाउ अब डिलिमिटेशन कमीशन बैठता है जो कि बाउंड्रीज को वापस से फिक्स करता है। उस कमीशन के अंदर कौन-कौन होता है इसको भी सीख लो, ठीक है। तो जो डिलिमिटेशन कमीशन होता है इसको अपॉइंट किया गया है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के थ्रू, और ये काम करता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ मिलकर। तो डिलिमिटेशन कमीशन इंडिया के अंदर, डिलिमिटेशन कमीशन के अंदर कौन-कौन होता है? इसके अंदर एक रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, रेप्रेस-, रिस्पेक्टिव स्टेट इलेक्शन कमिश्नर होगा। तो ये लोग यहाँ पर मिलकर इस कमीशन को बनाते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है, आखिरकार डिलिमिटेशन की इतनी आवश्यकता पड़ क्यों गई? क्योंकि देखो पॉपुलेशन ग्रोथ जो है ना वो बदल जाती है, पॉपुलेशन ग्रोथ हो चुकी है, अब लोगों को प्रॉपरली रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पा रहा है, तो उसको देखते हुए हर एक लोगों को रिप्रेजेंटेशन मिले, तो इस बेसिकली इसी के चक्कर में हम लोग डिलिमिटेशन को लेकर आते हैं, जो कि मैंने आप लोगों को बताया। उसके बाद एक दूसरी सिचुएशन देखने को ये मिलती है, लगातार हम बहुत सारे लोगों का माइग्रेशन होता है, लगातार यहाँ पर बहुत सारे लोग यहाँ पर माइग्रेट करते हैं कंट्री के अंदर, एक पर्टिकुलर प्लेस से दूसरे पर्टिकुलर प्लेस पर यहाँ पर लोग जाते हैं, तो इसकी वजह से भी डिलिमिटेशन यहाँ पर करना ज़रूरी पड़ जाता है। आई होप आप लोग को यहाँ पर डिलिमिटेशन के बारे में सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। आपसे प्रीलिम्स में डेफिनेटली यहाँ पर इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन बन सकता है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं क्या-क्या बदलाव हुए हैं, ठीक है। तो जो प्रीवियस डिस्ट्रीब्यूशन था, पहले आप पहले वाला डिस्ट्रीब्यूशन समझो कि पहले क्या था। पहले अगर हम लोग बात करें जम्मू एंड कश्मीर के अंदर क्या था, तो टोटल आपको ए, अगर हम बात करें जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के अंदर, मैंने आपको बताया ना पहले जम्मू एंड कश्मीर एरिया देखने को मिलता था, आर्टिकल 370 से हटाने से पहले के बारे में चर्चा हो रही है। तो यहाँ पर टोटल आपको लगभग 87 सीट्स देखने को मिलती थी। 37 जो सीट्स हैं वो जम्मू के रीजन से निकल कर आती थी, 46 कश्मीर वाले रीजन से और 4 आती थी लद्दाख रीजन से। हुआ क्या, अब जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस चला गया, हम लोगों ने आर्टिकल 370 को अब्रोगेट कर दिया 5 अगस्त 2019 में। उसके बाद क्या हुआ, डिलिमिटेशन बैठाने के बारे में चर्चा की गई। अब डिलिमिटेशन ने काफ़ी सारे रिकमेंडेशन दिए हैं। यहाँ पर रिकमेंडेशन क्या दिए हैं कि भाई यहाँ पे असेंबली स्ट्रेंथ को हम लोग को बढ़ाना पड़ेगा। पहले 87 सीट थी, अब 87 से 90 कर दी जाएंगी। तो 90 यहाँ पर करने के बारे में चर्चा की गई है, 87 से 90 कर देंगे। वो 90 कैसे करेंगे, तो 90 यहाँ पर ऐसे किया जाएगा। देखो इसको देखते रहना, जो इस रिपोर्ट ने बताया है ना वो क्या क्या बताया इन्होंने। यहाँ पर यह बताया कि जो 43 सीट्स हैं, 43 सीट्स तो यहाँ पर जम्मू से निकाल लेंगे, 43 सीट्स यहाँ पर जम्मू से जाएंगी और उसके बाद यहाँ पर 47 सीट्स कश्मीर से होंगी। तो 43 जम्मू से, 47 कश्मीर से हो गई 90 सीट। तो जो पहले लद्दाख के लिए 4 सीट रखी गई थी वो हटा दी गई, ठीक है, उनको कम करने के बाद इसमें 3 बढ़ा दिया गया, तो इसी वजह से बोला गया कि 7 सीट को बढ़ाया गया है, ठीक है। तो पहले मैंने आप लोगों को बताया ना, पहले सिचुएशन अलग थी। पहले यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया कि पहले सिचुएशन क्या थी, पहले 37 सीट्स यहाँ पर, अ, जम्मू के अंदर थी और 46 सीट्स यहाँ पर कश्मीर के अंदर थी और 4 सीट यहाँ पर लद्दाख वाले रीजन में थी। तो इन 4 सीट को हटाया, 3 इसके अंदर ऐड कर दिया, तो ये 7 हो गई। तो यहाँ पर बेसिकली इसी वजह से बोला जाता है कि 7 सीट यहाँ पर बढ़ा दी गई हैं। क्लियर हुआ। बाकी यहाँ पर क्या है ये तो आप लोगों ने देखा, और इन्हीं सीट्स के अंदर रिजर्वेशन भी दिया गया है। अब रिजर्वेशन कैसे दिया गया है, जो अभी सीट्स ऊपर 90 सीट्स हैं इनमें रिजर्वेशन दिया गया है। अ, जो 7 सीटें इसमें से वो शेड्यूल्ड कास्ट के लिए रखी गई हैं, ठीक है, और 9 सीट रखी गई हैं शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए, आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इसके अंदर एक रिजर्वेशन भी प्रोवाइड करवाया गया है। अब इसकी criticism भी हो रही है, इसका निंदा काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। अब निंदा किस चीज़ को लेकर हो रहा है मैं आप लोगों को बताता हूँ। बोला यह गया कि भाई कश्मीर के अंदर ज़्यादा पॉपुलेशन है, कश्मीर के अंदर जनसंख्या ज़्यादा है, आपने 43 सीट तो रख दी जम्मू के लिए, उसके बाद 47 सीट आपने रख दी कश्मीर के लिए, लेकिन अगर आप लोग देखोगे तो कश्मीर के अंदर जनसंख्या 68.88 लाख के आसपास है और जम्मू के अंदर संख्या, जनसंख्या जो लोगों की संख्या है वो लगभग 53.50 लाख के आसपास है। तो कश्मीर से जो आप कह सकते हो कश्मीर के अंदर जो लोगों की संख्या है, जनसंख्या पॉपुलेशन है, वो बहुत ज़्यादा है as compare to the Jammu. तो यहाँ पर सीट 3 ही बढ़ाई आपने, थोड़ा सा और बढ़ाना चाहिए था, इसको थोड़ा सा और ज़्यादा करना चाहिए था। बेसिकली यहाँ पर इसको लेकर काफ़ी निंदा की जा रही है। तो ये बेसिकली रिपोर्ट पब्लिश हुई है डिलिमिटेशन कमीशन की कि हम लोग इस प्रकार से बदलाव करेंगे। I hope आप लोग को यहाँ पर सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं और बहुत ही सिंपल शब्दों में मैंने आप लोगों को यहाँ पर समझाने की कोशिश की है। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगेन इसको भी रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर 2 पॉलिटी से। अब यहाँ पर चर्चा की गई है क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स के बारे में। जो पॉलिटिक्स है, राजनीति है, इसके अंदर क्रिमिनलाइजेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। आखिरकार ये चर्चा में क्यों आ गया? तो चर्चा में इसलिए आ गया क्योंकि यहाँ पर एक रिपोर्ट है, एक डेटा है, उस डेटा को कंपाइल किसने किया है? तो उस डेटा को कंपाइल किया गया है एमिकस क्यूरे के थ्रू। तो यहाँ पर एमिकस क्यूरे ने एक डेटा कंपाइल किया जिसमें बताया टोटल 4984, आप कह सकते हो 5000 के आसपास, 5000 के आसपास क्रिमिनल केसेस हैं आज के टाइम पर जो कि अलग-अलग कोर्ट्स में पेंडिंग चल रहे हैं और वो जो केसेस हैं वो कहीं ना कहीं पॉलिटिशियंस के ऊपर हैं, ठीक है। तो मतलब एक तरीके से जो नेताएं हैं उनके ऊपर बहुत सारे क्रिमिनल के केसेस चलते हुए नज़र आ रहे हैं और ये डेटा एक दिसंबर 2021 तक का डेटा है। अब एमिकस क्यूरे ने ये सारा डेटा कंपाइल किया है। एमिकस क्यूरे को अपॉइंट किया था सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर अपॉइंट किया है कि वो मदद करे किसकी, स्पेशल कोर्ट्स की मदद करे, फास्ट ट्रैक कोर्ट की मदद करे, क्योंकि इन कोर्ट्स के अंदर एमपी और एमएलए के अगेंस्ट में बहुत सारे केसेस आए हुए हैं। तो बेसिकली इनकी मदद करने के लिए एमिकस क्यूरे को रखा गया था। तो एमिकस क्यूरे ने डेटा बता दिया कि भाई पाँच हज़ार के आसपास केसेस हैं, जो कि आज के टाइम पर बहुत सारे हैं और पॉलिटिशियंस के ऊपर ये सारे क्राइम के केसेस हैं। तो एमिकस क्यूरे होते क्या है? एमिकस क्यूरे को हम लोग बोलते हैं फ्रेंड ऑफ द कोर्ट, जो हमारा कोर्ट होता है उसका दोस्त बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये जो एमिकस क्यूरे है ये किसी की भी पार्टी की तरफ नहीं होता। मान लो दो पार्टी केस लड़ रही है तो किसी की साइड से भी नहीं होता है, एक अलग से इंडिपेंडेंट व्यक्ति होता है जो कि कोर्ट को यहाँ पे बताता है, कोर्ट की हेल्प करता है, उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है, एक्सपर्टीज प्रोवाइड करवाता है अलग अलग केसेस के माध्यम से, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली हेल्प करने के लिए एमिकस क्यूरे को रखा जाता है। तो एमिकस क्यूरे ने ही ये डेटा बताया कि भाई आज के टाइम पर ना जो पॉलिटिशियंस हैं इनके ऊपर बहुत सारे क्रिमिनल के चार्जेस लगे पड़े हैं। तो अब ये डेटा को आप लोग अपने एग्जामिनेशन से रिलेट कर सकते हो। पॉलिटिशियंस के ऊपर चार्जेस लगना, क्रिमिनल्स के क्राइम चार्जेस लगना, इसका मतलब ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है from the perspective of criminalisation of politics. तो एक टॉपिक आता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है, इसका मतलब है क्रिमिनल्स का जो पार्टिसिपेशन होना पॉलिटिक्स के अंदर, कि बहुत सारे नेता हैं जिन्होंने क्राइम कर रखा है, ठीक है, उनके ऊपर काफ़ी सारे चार्जेस लगे पड़े हैं और वो आज भी पॉलिटिक्स के अंदर हैं, उसको हम लोग बोलते हैं क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स। इससे बहुत नुकसान है, वो नुकसान क्या है मैं अभी आप लोगों को आगे बताऊंगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर एक मेल सा, एक आप कह सकते हो मेल मिलाप सा देखने को मिलता है पॉलिटिशियन और क्रिमिनल्स का, दोनों एक ही यहाँ पर बोले जाते हैं जब कोई पॉलिटिशियन क्राइम कर ले और उसके बाद यहाँ पर वो पॉलिटिशियन बना हुआ है, नेता बना हुआ है आज के टाइम पर, ठीक है। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा तो क्या इन लोगों को डिस्क्वालीफाई करने के लिए कोई हमारे पास प्रोविजन नहीं है, कोई लीगल एस्पेक्ट्स नहीं है? बिल्कुल है। इस रिगार्ड में अगर हम लोग बात करें तो भारतीय संविधान के अंदर देखो कोई भी स्पेसिफिकली चीज़ें नहीं बताई गई हैं, ठीक है, स्पेसिफिकली कुछ भी अलग से नहीं बताया गया है। लेकिन जब आप लोग रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 को एक बार देखते हो तो इसमें मेंशन कर रखा है कि अगर कोई भी व्यक्ति, मान लो यहाँ पर इसका जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 है, इसका सेक्शन 8 क्या बोलता है, इसका सेक्शन 8 यहाँ पर यह बोलता है कि अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर आप कह सकते हो कि कोई भी पॉलिटिशियन है जिसके ऊपर केस हुआ हुआ है, ठीक है, उसको पनिशमेंट मिला हुआ है, जेल में गया हुआ है, दो साल से ज़्यादा की जेल है उसके ऊपर, तो जब वो जेल से छूटेगा तो उसके आने वाले छः साल तक भी वो क्या कर सकता है, वो बेसिकली केस नहीं लड़ सकता है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। वो यहाँ पर एक सॉरी इलेक्शन नहीं लड़ सकता, इलेक्शन में वो स्टैंड नहीं हो सकता है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इलेक्शंस में थोड़े टाइम के लिए डिस्क्वालीफाई किया जाता है, लंबे टाइम के लिए डिस्क्वालिफिकेशन के लिए कहीं पर भी हमारे पास प्रोविजन है नहीं। तो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स के बारे में ये ज़रूर ध्यान रखना, हमारे पास प्रॉपरली एक तरीके से कोई भी ऐसा प्रोविजंस नहीं देखने को मिलते जहाँ पर इन सारे जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स को रोका जा सके। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि आखिरकार आ, क्या कारण है जिसकी वजह से क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पहला कारण है lack of enforcement. Lack of enforcement का मतलब है, देखो हमारे पास बहुत सारे कानून हैं, कोर्ट जजमेंट्स है, बहुत सारी वगैरह वगैरह चीज़ें हैं, लेकिन क्या ये लागू हो पाता है? नहीं हो पाता। सबसे बड़ी दिक्कत तो यह है कि ये चीज़ें लागू नहीं हो पा रही हैं, जिसकी वजह से आज के टाइम पर criminalisation of politics regularly increase हो रहा है। दूसरा यहाँ पर प्रॉब्लम आता है वेस्टेड इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है, देखो यहाँ पर बोला ये गया, बोला ये जाता है कि देखो जो भी यहाँ पर कैंडिडेट है, जो भी पॉलिटिक्स के अंदर कोई भी कैंडिडेट उतरा है राजनीति के अंदर, उसका पूरा का पूरा क्रिमिनल हिस्ट्री, पूरा पूरा का पूरा क्रिमिनल का जो भी इतिहास है वो हमारे पास होना चाहिए, ठीक है, वो सब यहाँ पे प्रोवाइड करवाना चाहिए। लेकिन उसका भी कोई यहाँ पर इतना बढ़िया सोल्यूशन नहीं निकला। इसमें आप लोग देख पाओगे क्योंकि जो पॉलिटिक्स है वो सब आपको कास्ट और रिलीजन के बेसिस पर आगे बढ़ती हुई नजर आएगी, तो बेसिकली यहाँ पर उसका कोई ज़्यादा जोर नहीं देखने को मिला। इसकी वजह से भी जो क्रिमिनलाइजेशन है ना वो लगातार इंक्रीज होता हुआ चला गया और लोगों ने ध्यान नहीं दिया कि उनको कोई नुकसान हो ही नहीं रहा है, और जो पॉलिटिशियंस ये भी काफ़ी सारे क्राइम करते हुए नजर आ रहे हैं। अब आते हैं प्रॉब्लम्स के ऊपर कि आखिरकार ये जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, इसकी, इससे जो प्रॉब्लम है इंडिया के ऊपर वो क्या पड़ती हुई नजर आएगी। तो पहली प्रॉब्लम आती है, ये जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है, बहुत सारे नेता के ऊपर क्रिमिनल चार्जेस हैं, ये कहीं ना कहीं हमारे फ्री और फेयर इलेक्शन के खिलाफ है, क्योंकि हमारा संविधान बताता है जो भी इलेक्शन है हमारे कंट्री के अंदर वो फ्री और फेयर होने चाहिए। तो क्या ऐसा हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा। हमारी डेमोक्रेसी पहले से यहाँ पर काफ़ी तक खतरे में पहुँच जाएगी अगर ऐसे लोगों के हाथ में पहुँचेगा पूरा का पूरा जो मतलब जो कानून है वो उनके हाथ में पहुँचेगा तो। उसके बाद जो गुड गवर्नेंस है वो अफेक्ट होगा। मतलब सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है, जो लॉ ब्रेकर हैं, कानून को तोड़ने वाले लोग थे, वही यहाँ पर कानून को बनाने वाले लोग बन चुके हैं। वही मतलब जो पॉलिटिशियंस हैं जिनके ऊपर खुद क्रिमिनल चार्जेस थे, वो यहाँ पर लॉज बना रहे हैं, कानून बना रहे हैं। तो अपने आप में ये भी दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। डेमोक्रेसी के अंदर सबसे बड़ा यहाँ पर दाग ये देखने को मिलेगा कि बेसिकली क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। उसके बाद जो पब्लिक सर्वेंट्स है वो भी अफेक्ट होते हैं, ब्लैक मनी का रोल काफ़ी देखने को मिलता है, जो ब्लैक मनी है वो काफ़ी तक इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो मतलब अगर क्राइम बढ़ेगा, खुद यहाँ पर पॉलिटिशियन ऐसा है जिसके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस है, तो अगेन करप्शन वगैरह काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज होगा, ये आम सी बातें हैं, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हम लोग को देखने को मिल जाती हैं। आई होप आप लोगों को ये भी आर्टिकल क्लियर हो चुका है और बहुत ज़बरदस्त टॉपिक था, आपसे क्वेश्चन डेफिनेटली इसके बारे में बन सकता है। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा की गई है वंदे भारत ट्रेन्स के बारे में। जो बजट है 2022-23 का, जिसके बारे में भी चर्चा की गई, आपको पता होगा रिसेंटली आया है। अब इस बजट के अंदर जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने बोला है हम लोग लगभग 400 नई वंदे भारत ट्रेन बनाने वाले हैं आने वाले तीन सालों के अंदर।
इन नई ट्रेन्स को बनाया जाएगा और इन ट्रेन्स को बनाने के लिए जो खर्चा इन्वेस्टमेंट है वो फिफ्टी थाउजेंड करोड़ रुपीस का आने वाला है, यह आप लोग को ध्यान रखना है। और इनफैक्ट 2023 तक हम लोगों ने अलग से भी डिसाइड कर रखा है हम लोग 75 वंदे भारत ट्रेन को चलाएंगे। तो आप कह सकते हो अब कहीं ना कहीं हमारा टारगेट है कि आने वाले तीन सालों के अंदर लगभग 400 नई वंदे भारत ट्रेन हो और इनसे क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो वंदे भारत ट्रेन जैसा कि आप लोग पिक्चर में देख पा रहे होंगे यही वाली है Vande Bharat train, engine less train है और पूरी की पूरी यहाँ पर एयर कंडीशन ट्रेन है, ठीक है। आ, जो विंडोज़ है वो काफ़ी अच्छी तरीके से बनाई गई हैं कि इस पर पत्थर ही फेंकोगे तो कोई असर होगा नहीं। उसके बाद सीसीटीवी सर्विलांस है इसके अंदर, बहुत स्पीड से चलने वाली ट्रेन है। तो बेसिकली यहाँ पर इसी को बनाने के बारे में चर्चा की गई है। तो वंदे भारत ट्रेन हैं क्या? तो वंदे भारत ट्रेन सबसे बड़ी बात इसको हमारे कंट्री ने खुद बनाया है, इसको इंडिजिनियसली बनाया गया है। एक semi high speed manufacture train ये देखने को मिलने वाली है। प्लस ये एक मेक इन इंडिया प्रोग्राम को आगे बढ़ाती हुई नजर आएगी, आप लोग को ध्यान रखना है। अगर हम लोग करेंटली बात करें तो लगभग दो वंदे भारत एक्सप्रेस तो चली रही हैं आज के टाइम पर। दो वंदे भारत एक्सप्रेस आपको ध्यान रखना है जो कि वर्किंग में है। एक चलती है न्यू दिल्ली से वाराणसी के बीच में और दूसरी चलती है न्यू दिल्ली से कटरा के बीच में, ये आप लोग को ध्यान रखना है। तो अब 400 नई ट्रेन और आ जाएंगी जिससे हमारा काम और ज़्यादा एफिशिएंटली होगा। और रेलवे ने ध्यान दिया है ये जो ट्रेन्स बनाई जाएंगी यहाँ पर एल्यूमिनियम्स का इस्तेमाल बहुत किया जाने वाला है as compare to the steel. मतलब स्टील का इस्तेमाल हम कम करेंगे, एल्यूमिनियम का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करेंगे, क्योंकि एल्यूमिनियम स्टील से के कंपैरिजन में काफ़ी हल्का होता है। तो एल्यूमिनियम अगर ज़्यादा लगेगा तो ट्रेन का वज़न भी कम होगा, ट्रेन का वज़न कम होगा तो ट्रेन के अंदर जो एनर्जी है उसका कंजम्पशन भी कम होगा, है ना। तो ट्रेन का वज़न कम होगा तो एनर्जी ट्रेन कम लेगी, तो इससे यहाँ पर एक स्पीड भी अच्छी मिलेगी, प्लस पोल्यूशन वगैरह भी काफ़ी कम होगा। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा फीचर है वंदे भारत ट्रेन का। प्लस बहुत सारे फीचर और भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे कि इसके अंदर बहुत सारे कोचेस हैं, पैसेंजर्स के लिए काफ़ी सारी सुविधाएं, चाहे वो वाईफाई हो, जीपीएस सिस्टम हो, सीसीटीवी हो, ऑटोमेटिक डोर्स हो, ठीक है, रोटेटिंग चेयर, उसका जो टॉयलेट्स हो वो भी एक एयरक्राफ्ट के तौर पर, जैसे प्लेन के अंदर एयरक्राफ्ट देखने को, प्लेन के अंदर ये टॉयलेट्स देखने को मिलते हैं, उसी प्रकार के टॉयलेट्स आपको वंदे भारत ट्रेन के अंदर देखने को मिलेंगे। तो ये अपने आप में सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। इन ट्रेन्स की जो स्पीड है वो यहाँ पर लगभग 160 किलोमीटर पर आवर तक यहाँ पर अपनी स्पीड को ये अचीव कर सकता है। तो अपने आप में ये भी एक बहुत बड़ी बात है। प्लस इसके अंदर एक इंटेलिजेंट ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। और बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि एनर्जी वगैरह के लिए इसके लिए एल्यूमिनियम का इस्तेमाल हो रहा है, जिससे कि एनर्जी का कंजम्पशन इसमें कम होगा। तीसरा क्वेश्चन आता है दिमाग में, आखिरकार वंदे भारत ट्रेन हम लोग बना रहे हैं तो इसका इंपॉर्टेंस क्या होगा, इसका सिग्निफिकेंस क्या है। तो इसको लगभग मैन्युफैक्चर किया जाएगा। 400 ट्रेन जब हम लोग बनाएंगे तो आप खुद सोचो बनाने के लिए लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, तो इससे कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, रोज़गार मिलेगा। 10 से 15 हज़ार तक रो-, लोगों का रोज़गार जनरेट होने वाला है। प्लस यहाँ पर जब पैसा लगाएंगे कंट्री के अंदर, पचास हज़ार करोड़ रुपए लगाएंगे वंदे भारत को डेवलप करने के लिए, तो इससे हमारे एक सेक्टर के अंदर बूस्ट मिलेगा और आने वाले टाइम पर वो पैसा हमारे इकॉनमी के अंदर रिटर्न होता हुआ नजर आएगा। प्लस मैन्युफैक्चरिंग सप्लाईज अभी के लिए सब कुछ बढ़ती हुई नजर आएगी, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं हमारे इकॉनमी के अंदर एक छोटा सा बूस्टअप मिलने वाला है। क्लियर हुआ? नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल भी बहुत बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे बात की गई है ढोल्स के बारे में, इसको ढोल्स बोल लो या ढोलिस बोल लो, अलग अलग नाम अलग अलग प्रोनाउंसिएशन यहाँ पर देखने को मिलता है। ये बेसिकली वाइल्ड डॉग है। अब यहाँ पर वाइल्ड डॉग यानी जंगली कुत्ता आप लोग कह सकते हो, ये अपना आप में काफ़ी हद तक खतरनाक है। ये चर्चा में क्यों है पहले इसके बारे में समझो। एक नई स्टडी यहाँ पर लाई गई, वो आप कह सकते हो नई स्टडी रिपोर्ट करी गई जिसमें बताया गया जो ये वाइल्ड डॉग्स हैं, जिसको हम लोग एशियाटिक वाइल्ड डॉग्स बोलते हैं, ये सेंट्रल एशिया के हाई माउंटेन्स में पाए गए हैं। लगभग तीस साल बाद इनका प्रेजेंस देखने को मिला है। तीस सालों बाद यहाँ पर ये जानवर देखने को मिले, तो अपने आप में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, जो ये एनिमल्स हैं इनको डिस्कवर किया जाता है, खासकर जो किर्गिस्तान वाला एरिया है वहाँ पर, प्लस ताजिकिस्तान का जो बॉर्डर है वहाँ पर भी देखने को मिलता है, प्लस चाइना के अंदर जो जिंजियांग रीजन है वहाँ पर भी देखने को मिलता है। ये वाला मैप देखो, ये वाले मैप में आपको काफ़ी सारे एरियाज क्लियर होंगे। ठीक है, जैसे हम लोग यहाँ पर इस वाले मैप को जूम करते हैं, इस मैप में आपको यहाँ पर ऊपर ताजिक नेशनल पार्क ये देखने को मिलेगा। ठीक है, ऊपर किर्गिस्तान देखने को मिलेगा। इस वाले एरिया के अंदर आपको बहुत सारे वाइल्ड डॉग्स देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, ये एरिया आपको इंडिया से काफ़ी ऊपर देखने को मिल जाता है। चाइना का जिंजियांग रीजन के अंदर भी आपको यहाँ पर इस प्रकार से ये वाइल्ड डॉग्स देखने को मिल जाते हैं। तो अभी रिसेंटली काफ़ी लंबे समय बाद कहाँ पर देखने को मिले, सेंट्रल एशिया के जो हाई माउंटेन्स हैं वहाँ पर यहाँ पर ये देखने को मिले हैं, तीस साल बाद देखने को मिले हैं। इसी वजह से ये काफ़ी हद तक चर्चा में आ चुका है। तो इसी वजह से आपको वाइल्ड डॉग्स के बारे में पता होना चाहिए। वाइल्ड डॉग्स के बारे में जो भी स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन होगी वो सब मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो सबसे पहली बात, ये जो वाइल्ड डॉग है ढोल इसको बोला गया है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसका साइंटिफिक नेम है कॉन एल्पिनस। ठीक है, ये एक वाइल्ड कार्निवोरस एनिमल है। ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पर एक फैमिली का मेंबर है जिसको हम लोग बोलते हैं कैनिडे फैमिली। ठीक है, या फिर क्लास मैमिलिया बोल सकते हो, इस फैमिली से ये बिलोंग करता है। इसको हम लोग एशियन वाइल्ड डॉग्स के नाम से भी जानते हैं। हैबिटेट के बारे में बात करें तो देखो, अगर हम लोग ऐतिहासिक रूप से देखें तो ये ज़्यादातर southern Asia, central Asia, south Asia और साउथ ईस्ट एशिया वाले रीजन के अंदर देखने को मिलेगा। मतलब ये जो पूरा एशिया वाला रीजन है, इस वाले रीजन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ये पूरा सेंट्रल एशिया हुआ, इधर यहाँ पर आपको बहुत सारा एरिया और भी देखने को मिलेगा। नीचे की साइड इंडिया में भी आपको बहुत सारे वाइल्ड डॉग्स देखने को मिल जाते हैं। तो अभी पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें चाइना के अंदर बहुत सारे हैं, प्लस इंडिया के अंदर बात करें तो इंडिया में कहाँ पे देखने को मिलते हैं, तो इंडिया के अंदर ये आपको देखने को मिलेंगे वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट्स में। जैसे आप इंडिया का मैप ड्रॉ करोगे तो नीचे की साइड आपको यहाँ पर वेस्टर्न घाट्स और ये ईस्टर्न घाट्स देखने को मिलेंगे। इन सभी जगह पर आपको ये वाइल्ड डॉग्स देखने को मिल जाते हैं। क्लियर हुआ? तो वेस्टर्न ईस्टर्न घाट्स के अलावा भी आपको सेंट्रल इंडियन लैंडस्केप के अंदर नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी वाइल्ड डॉग्स देखने को मिलते हैं। लेकिन पर्टिकुलरली बात करें कौन से स्टेट के अंदर पॉपुलेशन ज़्यादा देखने को मिलेगी, तो कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश यहाँ पर हायर रैंक पर आते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको वाइल्ड डॉग्स देखने को मिलते हैं। एक स्टडी ने बताया है जो कि 2020 के अंदर कंडक्ट की गई थी। फिर उसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, वो ये है कि जो कोई जो वाइल्ड डॉग हैं बेसिकली, अब इन वाइल्ड डॉग का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है यहाँ पर, ये प्रीडेटर की तरह वर्क करते हैं हमारे फॉरेस्ट इकोसिस्टम में। अब प्रीडेटर की तरह वर्क करते हैं मतलब कि इनका बहुत इंपॉर्टेंस है, तो अगर ये खतरे में है तो उनको बचाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इसको समझते हैं। देखो जैसे हम लोग आज के टाइम पर फोकस करते हैं टाइगर को बचाया जाए, इनकी पॉपुलेशन को बढ़ाया जाए, लायन को बचाया जाए, इनकी पॉपुलेशन बढ़ाया जाए, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर ये हमारे इकोसिस्टम को, हमारी प्रकृति को एक तरीके से बचा रहे हैं। ये हमारी प्रकृति की खुद की देन है। वो देन क्या है मैं आप लोगों को बताता हूँ। मान लो नीचे बहुत सारी घास फूस है, बहुत सारा यहाँ पर घास फूस क्या है, हमारे पेड़ पौधे बहुत कुछ देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर डियर है, रैबिट है, ठीक है, माउस है, बहुत सारे जानवर हैं जो कि यहाँ पर इन सब चीज़ों को खाते हैं, घास फूस को खाते हैं, हमारी जो हरियाली है पेड़ पौधे उसको खा रहे हैं। तो आप खुद इमेजिन करो अगर टाइगर नहीं होगा तो ये वाले जो जानवर हैं ना वो ये सब कुछ यहाँ पे जो ग्रीनरी है वो सब खा जाएंगे, ठीक है। तो क्या होता है, इसी वजह से प्रकृति ने हम लोग को टाइगर एज अ प्रीडेटर दिया है, लायन है, उसके बाद यहाँ पर वाइल्ड डॉग्स भी इसी कैटेगरी के अंदर में आता है। अब ये सारे जानवर क्या करते हैं, इन छोटे-छोटे जानवरों को खा लेते हैं। यहाँ पर रैबिट हो गया या डियर हो गया, बहुत सारे जानवर हैं तो इन लोगों को यहाँ पर ही खा लेते हैं, इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो आप कह सकते हो इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए टाइगर, लायन, वाइल्ड डॉग्स, इन सारे जानवर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है हम लोगों को। तो इसी को हम लोग फूड चेन भी बोलते हैं, ये आप लोगों को पता होगा। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर ये भी अच्छे से क्लियर हो चुका है और इसी के अंदर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो वाइल्ड डॉग्स का इंपॉर्टेंस भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। Now exactly बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, क्योंकि आपको पता होगा upsc में ज़्यादातर क्वेश्चन यही पूछे जाते हैं कि भाई इस पर्टिकुलर एनिमल का कंजर्वेशन स्टेटस क्या है। तो वाइल्ड डॉग की बात करें तो ये बेसिकली IUCN के अंदर थ्रेटेंड स्पीशीज़ के अंदर एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है, मतलब कि एंडेंजर्ड मतलब काफ़ी खतरे में है, इसको बचाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, तो इसको बचाया जाए। क्लियर हुआ? तो I hope आप लोगों को यहाँ पर सारे आर्टिकल काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। नाउ हम लोग आते हैं अपनी क्वेश्चन प्रैक्टिस की तरफ, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। अगर आप लोगों ने अच्छे से सुना है वीडियो को तो इन सभी क्वेश्चंस को आप लोग बहुत आराम से, बहुत प्यार से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? पहला क्वेश्चन है जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, ये 3000 किलोमीटर का एक लंबा चौड़ा रूट देखने को मिलेगा, एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो कि चाइना और पाकिस्तान को कनेक्ट करता है, नाम से पता चल रहा है। लेकिन चाइना के कौन से एरिया को और पाकिस्तान के कौन से एरिया को पर्टिकुलरली ये कनेक्ट करता है, आपको उन दोनों एरियाज़ के नाम बताने हैं। अगला क्वेश्चन, देखो यहाँ पे बोला गया एक ऐसी कंडीशन जिसमें जो number of red blood cells होते हैं वो बहुत ज़्यादा इनसफिशिएंट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, उस कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोलता है कि देखो जो पार्लियामेंट है वो डिलिमिटेशन एक्ट को इनेक्ट करता है हर 10 साल बाद, हर सेंसस के बाद, ऐसा कौन से आर्टिकल में मेंशन्ड है, उस आर्टिकल का नाम बताना है, नंबर बताना है। अगला क्वेश्चन, जो डिलिमिटेशन कमीशन है वो अभी तक यहाँ पर 4 बार बैठ चुका है और वो चारों साल कौन कौन से हैं, उन चारों साल का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन, अब यहाँ पे पूछा गया, देखो एक वाइल्ड कार्निवोरस एनिमल है जिसको हम लोग एशियन वाइल्ड डॉग्स बोलते हैं, उन एशियन वाइल्ड डॉग्स का साइंटिफिक नेम क्या है, साइंटिफिक नेम नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। अगला क्वेश्चन, करेंटली बात करें तो जो दो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है वो ऑपरेशनल देखने को मिलेंगी। दो तरफ से यहाँ पर आप कह सकते हो दो जगह पर वंदे भारत ऑपरेशनल है, चल रही है, काम कर रही हैं, वो कहाँ से कहाँ तक की हैं ये आप लोगों को बताना है, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक चल रही है और दूसरी कहाँ से कहाँ तक चल रही है। तो इन दोनों वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में आप लोग को नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। आई होप आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से समझ चुके होंगे, इन सभी के आंसर्स आप लोग काफ़ी अच्छे से नीचे कमेंट सेक्शन में दोगे। बाय द वे इनके सभी के आंसर्स मैंने आप लोग को नीचे प्रोवाइड करवा दिए हैं, लेकिन कोशिश ये करना कि मैं खुद यहाँ पर सॉल्व कर सकूँ, क्योंकि क्वेश्चन को मतलब लगाने का मेन पर्सपेक्टिव बस इतना ही रखा गया था कि आप लोग काफ़ी अच्छे से चीज़ों को समझ सको और साथ ही साथ वीडियो को आप काफ़ी अच्छे से सुन सको। तो नाउ गाइस यहाँ पर इसी के साथ करेंगे हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।